नमस्कार आप देख रहे हैं आज की खबर में आपके साथ शवानी पांडे आतिंगवादियों के खिलाफ लड़ाई में भारत को बड़ी काम्याभी हाथ लगी है म्यानमार ने NSA AG डोभाल की निगरानी में गुपत अभियान के तहट 22 उग्रुवादियों को भारत को सौंप दिया है इस अभियान के साथ ही पहली बार बाकडोर डिपलोमेसी ने परणाम दिखाए है इन उग्रवादियों को भारत को सौपते हुए म्यानमार ने साफ कर दिया है कि आतंक के खिलाफ लड़ाई में म्यानमार भारत के साथ है सभी उग्रवादियों को एक विशेश उडान द्वारा भारत वापस लाया गया है इस पूरे मिशन पर खुद एनसे अजी डोभाल निगाह बनाये हुए थे इस मिशन की काम्याबी को भारत के लिए एक बड़ी कूटनीतिक जीत की तरह भी देखा जा रहा है ये इस तरह का पहला उपरेशन है जो की एक मजबूत संदेश भी है कि अब म्यानमार में उगरवादी संचालन नहीं कर सकते हैं इस पूरे उपरेशन की देखरे एक एनसे अजी डोभाल ने खुद की थी और इन सभी को मनिपूर और असम के स्थानी अधिकारियों को सौप दिया गया था उगरवादीयों को ले जाने वाले विमान का पहला स्टॉप मनिपूर की राज़दानी इंफाल में था यहां 12 उगरवादीयों को सौपने के बाद विमान बाकी विद्रोहियों के साथ गुआटी पहुचा और बाकी विद्रोहियों को अधिकारियों को सौप दिया गया पिछले साल ही जनवरी में म्यानमार की सेना ने भारत के पूर्वोत्तर के उगरुवादियों के खिलाफ कई ओपरेशन किये थे उनमें से कई को पकड़ लिया गया था कुछ को जेल भी हुई NSA डोभाल पिछले एक साल से उगरुवादियों को खदेडने के लिए म्यानमार की सेनी कमांडर इन चीफ मिनोंग लिंग के साथ काम कर रहे हैं बारती सुरक्ष अजेंसियों के अनुसार उत्तरपूर्व के अधिकान चुगरुवादी समू म्यानमार को अपना सुरक्ष ठिकाना मानते हैं वहीं अपने कैम्प्स लगाते हैं और नए लोगों की ट्रेनिंग भी इनी कैम्पू में होती है आपको बता दे कि पिछले साल फर्वरी मार्च के महिने में एक ऑपरेशन में बाई सुगरुवादियों को पकड़ा गया था बारा विद्रो ही जो वापस लाए गए हैं वो मनिपूर के हैं जो की कई समूहों से संबंदित है तो यह भारत की बड़ी कूट नितिक जीत है और आतंगवाद की ओर एक इशारा कि म्यानमार भी अब भारत के साथ है आतंगवाद के खात्मे के लिए इसे के साथ आप देखते रहें आज की खबर नमस्कार